कि नमस्कार दोस्तों मैं ब्रीज आपका अपने यूटूब चैनल कंपिटिशन मैच में स्वागत करता हूं दोस्तों डे सेकंड में हमने डिवीजबिल्टी रूल सीखा और उसमें मैंने दो वीडियो आपको प्रोवाइड की हैं दोनों वीडियो आप देख लीजिए और उ उसकी बेस्ट पर ही मैंने आपको जो पीडियेफ थी वो दी थी उसमें कुछ कोश्चन अलग थे जो मैं कोश्चन सभी कोश्चन जो 50 कोश्चन है वो मैं करा रहा हूं काफी लंबा वीडियो होने वाला है तो कोपी पैनल लीजिए और कोश्चन को देखे कुछ कोश्चन स काफी लंबा वीडियो होने वाला है कोश्चन हमारे पास है करने के लिए काफी है इसलिए first question से हमने start करते हैं पहला question आसान था हमने first video देखे होगी उसी के बिहाप पे था थोड़ा से differ था इसमें और कुछ खास था नहीं इसमें आप देखे पहला question था हमारे पास है पांच से विभाज्य तीन करमागत प्राकत संख्या होगे 225 है उसमें उनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है the sum of three consecutive natural number each divisible by five परतेक पांच से भाग है is two to five the largest among them मैंने आपको बताया था कि जितने number हो तो उससे sum को divide कर देंगे तो हमें middle term मिल जाएगी ये बात हमने सीखी थी ठीक है इसमें हमें इससे कोई मतलब नहीं है कि पांच से विभाज्य है उसका मैं बताता हूँ पहले हम middle term निकाल लेते हैं ठीक है तो मैंने बताया था number कितने हैं 3 है हमारे पास sum कितना है हमारे पास से sum हमारे पास है 225 ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे हम जल्दी जल्दी question करेंगे और numbers हमारे पास कितने हैं 3 हैं ठीक है तो मैं 225 middle term मिरे पास mini term क्या आजाएगी मिडल टरम मेरे पास आ जाएगी 2 to 5 upon 3 is equal to 37 जा और 35 75 मेरे पास से मिडल टरम आ जाएगी 75 मेरे पास मिडल टरम आ जाएगी उसने कहा है कि जो numbers है जो numbers है वो 5 से divisible है 5 से divisible है तो इससे पहले 5 से divisible number कौन से है consecutive है और लगाता रहे तो इससे पहले कौन से है 70 है और इसके बाद कौन से है 80 है ठीक है इन तिनों को हम एड करते हैं तो हमारे पास 225 सम आ जाएगा ठीक है तो इसने पूछा था कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी है तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगा इसमें 80 ठीक है दोस्तों कुछ खास कु से question देखिए question क्या था two three six nine five three यह दिया हुए है eight seven six से यहां पर बताना है कि क्या आएगा कि यह 11 से completely divide हो जाए ठीक है मैंने बताया था some और वी some स्थानों पर आए अंको का योग यह तो बराबर हो या जो उनका difference है जी आ उनका difference है वह 11 से भाग हो जाएगी ठीक है तो हम some more वी some स्थान ले लेंगे इसमें यह लिया हमने ठीक है यह लिया यह लिया यह लिया ठीक है इनको plus करते हैं इधर से हम इसको को ले लेंगे ये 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 और ये इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करने है ये हमारे पास एक्स है ठीक है इनको पलस करते हैं आठ और छे चोदे चोदे और तीन सत्रे स्त्रे और नो कितना चब्विस और तीन 29 हुआ ठीक है और इनका कितना हुआ 2, 6, 8, 8, 5, 13, 13 और x और 13 और 7, 20 इसमें से 20 लेस कर देंगे तो उमारे पास x की वैल्यू आजएगी क्या 9 तो x की वैल्यू क्या गई 9 ठीक है क्योंकि सम इक्वल हो जाएगा फिर फिर क्या होगा सम इक्वल हो जाएगा तो क्या जाएगी वैल्यू 9 ठीक है नेक् अठारा और एक्किस से भी बाद जाओ का है कि पांच अंकों की वैल लगुत्तम छोटी से चोटी से चोटी संख्या बताईए जो बारा अठारा और एक्किस से भी बाद जाओ ता स्मालेस्ट वाइव डिजित नंबर विच इस डिविजिबल बाई 12, 18, 21 इस से पूरी हो जाएगी वह संख्या क्या है वह छोटी-छोटी पॉंसल्ख को कि शंख्या वह बतानी है ठीक है तो हम क्या करेंगे 12 क्या होगा जो शंख्या किस से भागो बताओ 3 और 4 से मैंने क्या बताय था जिनका HCF 1 आता है ऐसे factor लेंगे, ठीक है, 18 किस से होगी, 18 वाली, जो 9 और 2 से हो जाएगी, 2 और 9 से हो जाएगी, ठीक है, और 21 किस से हो जाएगी, 3 और 7 से हो जाएगी, ठीक है, तो हम इसको option से करेंगे, इस question को, इस question को हमें, option से करेंगे, बिल्कुल आसान है, कोशी ज़्यादा tough question नहीं है, देखो, हमें options दिये हो इसके, 10080, A में दिया होँआ है, ठीक है, B में दिया होँआ है, 30256, ठीक है, और C में हमें दिया होँआ है, 10224, ठीक है, और D में हमें दिया होँआ है, 50321, देखो दोस्तों, उसने कहा है, कि पांच अंको की सबसे छोटी संख्या, पांच अंको की सबसे छोटी संख्या क्या होगी, एक लगाएंगे और उसके आगे, 40, होगी पांच अंको की सबसे छोटी संख्या, ठीक है, अब ये देखे, इस क्या सबस इनको ही चेक करेंगे यह तो कैंसली हो जाएंगी इतनी बड़ी संक्या नहीं होगी ठीक है क्योंकि यह इसका iLcm निकालके एक वही तरिक्का हुई इसका LCM निकाल के और फिर इसको divide कर दो ठीक है जो say's बचेगा जो मतलब इससे ज़्यादा पर लेके जाएंगे और जो say's बचेगा उसको हमें इसमें से LCM उसमें से घटा देंगे और फिर उसको जोड़ देंगे उस तरीके से करेंगे लेकिन वैसे नहीं करेंगे हम वो लमपात्रिक का है ठीक है हमने rule पढ़े है इसलिए थे पढ़े है है ठीक है factor वाडा rule है यह factor वाडा rule लगेगा ठीक है अब देखिए हम क्या देखेंगे 3 और 4 का हमें rule पता है हमने first कोई हम check कर लेते है तीनो चार का हमें पता है कि अंको का योग नो है भई, तीन से हो जाएगी ठीक है, चार का लास्ट के टू डिजिट देखे हमने चार से भी हो रही है, ठीक है फिर नो से, नो से भी हो रही है, आठ रेक नो दो से भी हो रही है, ठीक है फिर तीन से देखेंगे, हमें, तीन से तो होई रही है, सेवन से और देखेंगे, क्या? सेवन से और देखेंगे, आशान है सेवन से, क्योंकि हमें इसको डबल करके नहीं निकालेंगे, वैसे ही निकालेंगे, रूल तो हमें पता है, लेकिन हम फिर भी मैं इसको बता जाए 7173, 74028, 74028 है, ये डिवाइड हो जाएगे completely, ठीक है, रूल से कैसे करेंगे इसको देखिए, 7 वाड़ा रूल मैंने आपको बताया था कि जो लास्ट डिजित है उसको डबल करके इसमें से लेस कर देंगे, डबल इसका क्या होगा, जिरो ही हो जाएगा, ठीक है, फिर इसका डबल कर देंगे हम दोबारा, अब हमारे पास ये इसको continue कर सकते हैं, 7 वाड़े रूल में हम continue इसको करते रहेंगे, ठीक है, जब तक टू डिजित ना आए, जब तक आसान ना आए, मेरेको डिवाइड ना करना पड़े, ठीक है, अब देखो, ये मेरे पास बच गया, क्योंकि 0 तो हटा दी, मैंने 0 किया, तो 0 यही आ गया, अब मैं दोबारा इसको करता हूँ, अब यह 100 आ गया, अब मैं 8 का डबल कर देता हूँ, 8 का डबल किया मैंने, 84 आ गया, अब 84 को भी मैं डिवाइड नहीं करता, यह 84 को जाएगी, तो यही संख्या होगी, जो सब से डिवाइड होती है, ठीक है भई, यहाँ इसका भई, वो निकाल लेते, इसका LCM निकाल के, उससे इसको डिवाइड करते, ठीक है, वो फिर अलग तरिक का होता, वो थोड़ा लेंट ही हो जाता, ठीक है, यह हमने सिखा इसलिए तो है यह, डिवीजन रूल इसी है, तो हमने सिखा है, ठीक है, नेक्स्ट कोशिन पर आ जाते हैं, उदार लिया आपने, ठीक है दोस्तों, दोस्तों आपके लिए एक नया डस्टर मैंने बना दिया है, जो हम जब सरकारी स्कूल में पढ़ते थे थे न, तो टीचर कहता था हमें के यार duster बनाके लाओ, डaster बनाके लाओ, तो वैसा duster मैंने आपके लिए बनाया है, यार वो जो duster थे न, वो एक काम नहीं कर रहे थे, तो यह मैंने आपके लिए, क्यूंकि साफ, यह बिलकुल है अच्छे से साफ कर देता है, देशी है वह भई, देशी जगाड बन तो मैं गडर पे बनाता था तो मैंने यह स्प्राइब मेर मूड मैं आया चलो डुस्ट्र बनाते हैं तो मेरे आपके लिए तो मैं तो यह याद आया यार एसा रुस्त करता हूं तो यह फिर उने के pense की लिए नेस्ट आज़ त्ट टाइम वेस्ट नहीं करते है एक संख्या X एक संख्या X है जो 7 से भी बाज़य है बिल्कुल आसान कोश्चन है इसमें तो कुछ भी नहीं था यार चोटी-चोटी संख्या दी हुई थी हम देख लेते हैं ओप्शन में और D मुझे दिया हो था 148 यार ये तो बिल्कुल आसान था कुश्चन है इसमें हम देख लें तो कौन सी संख्या साथ से वो कह रहा है कि साथ से भी बाज़य है साथ से पूरी-पूरी भाग होती है तो ऐसी संख्या देख लें देखो ये भी नहीं हो रही ये भी नहीं हो रही आसान है इसमें to normal सी बात है ये ही हो रही है तो option यह हो गा, anscera यह हो गा ज्यादा कुछ सोचणई की हो सकता नहीं है हमें देखना है कि कितना जल्दी question को कर पाए हम किस तरिक केसे करें, option से करें कैसे करें, जब ज़ब जब questions पर पचीए बार。 तो मैंने बोर्ड हो चेंज कर दी आपके लिए थीक है are सुअ थरेस्फ प्चाहस दिब्ब्ड गत्यू 1 प्त रखता है। हर एक डब्बे में पहले व्यक्ति, एक से तो सारे डिवाइड होंगे, तो सभी में एक एक रख दिया उसने, ठीक है, दूसरा व्यक्ति हर दूसरे में, मतलब है, दूसरा व्यक्ति सेकेंड में रखेगा, फिर फॉर्थ में रखेगा, शिक्त में जो मतलब सम है, सम सिंख है, मतलब जो दो से डिवाइड होती है उन उन में डबों में रखता है ठीक है तक है तुर्थ है पशुमित रोंगी हर पत्याते करें रोड़ा कि देगा टिक करूंट्स देखा अब क्यों cancel होगे क्योंकि लास्ट वाले ने फिफ्टी तो रख दिये तो फिफ्टी से ज्यादा इपत्थर हैं सीद्धी सी बात है ठीक है तो पहले व्यक्ति ने एक रख्या वही सम्में तो 50 व्यक्ति ने रखे लेकिन 53 से डिवाइडे डिवीजी विल्टी रूल मैंने इसलिए है तो शिःए तर्व पचास तीनसे डिवाइड ने और तो नहीं आएगा फिर मैंने च चार देख я아서 शर्मेरे रखा पांच वाले इंड़ ने भिंद 10 में रखाएगे नोन ने नहीं दस वाड़े रखा 10 पत्थर फिर बीच में किसी से डिवाइड नहीं हुआ फिर 25 वाड़े रखा 25 पत्थर ठीक है फिर 50 वाड़े ने रखाकितने 50 पत्थर प्टोटल इतने शोंस उसने लास्ट वाड़े में रखे गए ठीक है अई उसको plus कर देंगे 50 प्लस 25 75 85 90 93 तो आंसर आ गया 93 ठीक है दोस्तों नेक्स्ट कोशन देखते हैं टाइम वेस्ट नहीं करना में ठीक है नेक्स्ट कोशन है पचास से कम तीन के सभी गुण जो का योग फल बताईए बिलकुल आसान था यार पचास से कम पचास से कम तीन के सभी गुण जोगा डिया थीक है अनदर मिर पास है 16 हो गया, ठीक है, तो ये natural number बन गई, 3 common है, तो natural number का sum क्या होता है, यार मैंने बताया था, first class से आप start करो, वहां मैंने 0 से start किया है, सभी बाते आपको बताई हुई है, जो question में आ रही है, ठीक है, तो n into n plus से 1 upon 2 होगा, ठीक है, कितनी संख्या है, 16, 16 गुना, 17, बटे, 2, 2 से cancel हो जाएगा, 8 पे, ठीक है, 30, 134, 134, 40, 408 आ गया, ठीक है, 408 इन का sum आ गया, question हो गया, ठीक है भी, ये हो गया, next question, ठीक है, ये भी हो गया, बिल्कुल आसान question है, यार कोई खास questions थे नहीं, next question देखिए, n के किसी पुरुणांक मान के लिए, 3 की पावर 2n, पलस 9n, पलस 5, को 3 से भी बाजिद करने पर सेस्फल क्या आता है, वैसे सेस्फल का question, वैसे divisibility rule पर ही कर लेते हैं, इसको ज्यादा मुश्किल question है, for any integral value of n, 3 की पावर 2n, पलस 9n, पलस 5, when divided by 3, we'll leave the remainder, तो remainder क्या बचेगा, ठीक है बई, PDF आफ इसमें, मैंने जो वीडियो दे रखा है ना, पिछले वाला, उसमें मैंने दिया, इसमें भी दे दूँगा मैं, कुछ बस्चों से नहीं download हुआ, किसे नहीं किया, तो ये वीडियो में डाल लूँगा, तो इसमें भी PDF का link मैं दे दूँगा, वैसे आप पिछली 9N पलस 5 ये कह रहा है जब इसको 3 से डिवाइड करते हैं ना, कोई भी पूर्णांक ले ले इसके n की value, ठीक है, जब इसको 3 से डिवाइड करते हैं तो 6 फल क्या रहेगा, से फल क्या आएगा, ठीक है, देखो दोस्तों, ये 3 से डिवाइड होता है, और ये भी 3 से होगा बस बाग की हमारे पास यही बचेगा क्योंकि इसके साथ है नहीं है ठीक है इसकी वैल्यू आप कुछ भी रख लो तो आप यह 3 से डिवाइड होगा कैसे देखो एन की वैल्यू मैं 1 रख लेता हूँ 1 रखी मैंने 3 की पावर है 2 इंटू 1 हो जाएगी पलस 9 इंटू 1 हो जाएगा ठीक है पलस 5 ठीक है यह क्या जाएगा 3 की पावर 2 है तो कितना हो जाएगा 9 ही हो जाएगा ठीक है यह 9 ही हो जाएगा पलस 5 है यह 3 से कैंसल हो जाएगा यह से नहीं घबराना यार है मैंने क्या बताया A to Z आपको A B C D कुछ भी आजाए उससे घबराना नहीं है वेल लिपूट करनी आपको ठीक है जहां पर घबराने के बात होगी ना वहां मैं बता दूँँगा यहां गबराने के बात है यहां पर इस तरीक के से करो ठीक है नेक्स्ट कोश्चन देखिए 100 से 600 के बीच 100 से 600 के बीच ऐसे परणांकों की संख्या कितनी है जो 4 और 6 दोनों से भी वाजित होते हैं 4 और 6 मैंने बताया 4 और 6 से 4 और 6 से कोण सी संख्या बाग होगी जो इसका ल्सी में ले लेंगे यह जाए जया जाएगा इसके जैसे 4 से तो हमें पता है 6 का भी हमें पता है 4 युग कोई एसी सोचने वाले बात है का भी पता है थीन और दो से हो और ये 4 से चार का दो में पताई है ठीक है तो क्या बताना है सो और छे सोगे तो इसका मतलब क्या है कि जो बारा से हो जाए जो चार का मतलब है जो बारा से इसका एल सिम ले लेंगे लिए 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 निकाड़ा मने तो एल सिम क्या जाएगा दो दो गुणा तीन बारा आ जाएगा किना आजाएगा 12 सेंथ करते हैं पता ऐन निकालने का त्रिक का नहीं पता होता बता देताम यहार कि साथ के साथ बता देता हूं में सिखेंगे तो हमें आसा नहीं रहा स्थ इसमैं एक कोए बात नहीं बता देता हूं कि दभराणी इंगा पूई बात कम स्थ Alform ठीक है जैसे मेरे पास 4 और 6 है वृई 4 है और 6 है ठीक है चार के जो मैं गुलनः खंड करता हूं prime factors prime सिखेंगे अबी 2 2 इंटू 2 आती है ठीक है और 6 की मेरे पास क्या आती है 2 इंटू 3 आती है ठीक है 2 into 3 आते हैं, तो मेरे पास क्या होगा, कि इन दोनों की जो multiplication है ना, और इन की multiplication है, ठीक है, तो मेरे पास यहां से मैं 2 लूँगा, 2 into 2 ले लिया, अब ये 2 तो पहले ही आ गया ना, 2 तो पहले ही आ गया इसमें, जो पहले आ चुके उनको नहीं लेंगे, ठीक है, जो पहले आ गये, उनको नहीं लेंगे, जैसे 2 आ गया, पहले उपर वाली संख्य में 2 सामिल था, ठीक है, तो हम केवल 3 को लेंगे, तो हमारे पास से, 12 हमारे पास से, LCM आ जाएगा, ठीक है, इस तरीक के से करते हैं, ठीक है, अब यह बाद में LCM करेंगे, जब मैं बिल्कुल डिटेल से बताऊँगा, इसको बिल्कुल आसान तरीक केज़े, ठीक है, अब कहा रहा है, 100 से 600 के बीच, 100 से लेके, और 600 के बीच, 600 के बीच में बतानी है, वही 600 सामिल नहीं है, उसमें लेकिन, ठीक है, चुरसी, बार, अठे, 96, तो 8 संख्या हो जाएंगी, 100 तक की, 100 तक की कितनी होगी, 100 तक कितनी हो जाएंगी, भई, 8 संख्या हो जाएंगी, ठीक है, 100 तक कितनी हो जाएंगी, ठीक है, 100 तक कितनी हो जाएंगी, आठ, में तो 600 को निकाल देंगे हम ठीक है तो कितने होगी 49 कितनी संख्या होगी एक से एक से 600 तक की यह थी एक से 100 तक की एक से 100 तक की और एक से 600 तक की कितनी होगी वही पचास वही एक से 600 तक की कितनी होगी पचास है लेकिन मेरे को 600 नहीं निकालना 600 तक नहीं निकालनी मेरे को निकालनी है 509 तक क्योंकि 600 सामिल नहीं है तो कितने हो जाएंगी 49 क्योंकि 600 निकन गया अब 49 में से यह लेस्ट कर देंगे 49-8 तो मेरे पास 40 बना जाएंगे जो चार और 6 से भाग होती है दोनों से भाग हो जाएंगी क्योंकि 12 से हो जाएगी ठीक है भाई नेक्स्ट कोश्चन देखो भी नेक्स्ट कोश्चन हमारे पास है जब 335 वें 335 इस एड़ेट टू 5a7 5a7 के रहे कि 335 को आसान कोश्चन ताया ज्यादा निए 5a7 में जोड़ जाता है तो हमारे पास कह रहे है तो परिणाम 8b2 आता है जब इसको इसमें जोड़ा जाता है तो 8b2 आता है यह आता मेरे पास ठीक है तो कह रहे है कि जो 8b2 है ना वो 3 से भाग है पूरत तरह भाग है तो a का महतम संभवत है मनलब ज्यादा ज्यादा a की value क्या हो सकती है ज़ादास ज़ादा value निकाल लिए भई देखो 7 और 5 बारा भई यह तो ठीक है तीन और A की value कह रहा है ज़ादास ज़ादा निकाल लिए तो देखो B की value में क्या क्या रख सकता हूं जब यह 3 से भागो एक तो 2 आ सकती है लेकिन 2 तो आएगी ने क्योंकि यहाँ पे देखो इ 2 आजाएगा फिर यहाँ पर आगे तो गया है फिर तो यहां पर 9 होना चाहिए था ठीक है तो 2 नहीं आएगा 5 देखोंगा मैं 5 लिया मैंने तो 5 लेता हूं तो यहाँ पर 2 आ जाएगी ठीक है value क्या जाएगी तो लेकिन 5 से 5 लेता हूं तब यह भागो जाएगा लेकिन मै फाइफ ने लेके यहाँ पर क्या लोंगा 8 लोंगा क्योंकि maximum पूछा उसने a की value maximum पूछा है एक की value मैं maximum क्या लगाऊं ठीक है minimum कहता है तो मेर पास है मैं यहाँ पर 5 करके और यहाँ पर 2 आ जाती approximately 1 ठीक है ल Astronomy 7 उसने maximum पूछी है ठीक है, अब यहाँ पे 18 बनाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, 7 और 5 बारा, एक यहाँ पे, क्या था, remainder गया था, ठीक है, और यहाँ पे क्या जाएगा, 4 और 4, 8 भई, तभी तो बनेगा, तो A की value क्या गई भई, 4, maximum value क्या जाएगी, 4, ठीक है, आसान था कोश्चन यारी, इसमें ज़्यादा कुम्पिटिशने एक्जाम की त्यारी करे हो, यारी तना तो आता है आपको, थरीका यह दो रूल था, next question देखो भई, next question है, दस्मा question है, किसी तीन अंको वाली संख्या के अंतिम दो अंकों से बनी संख्या, आपकों से बनी संख्या ए, और जो अंतिम दो अंकों से बनी संख्या है, आ ना, वो छे का पूरर्ल गुनांक है, मतलब यहाँ पर हमने पता क्या है, यहां पर कुछ भी हो सकता है, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, यहां कुछ भी हो सकता है यहां कुछ भी हो सकता है तो वो संक्या किस से वाग होगी देखिए यूनिट पल्स पे क्या रहा है यूनिट पल्स पे देखो चार से तो हो नी रही चार से क्योंकि यह भी नहीं हो रहीर Corson अप्लाई होगा इस पर क्या करेंगे हमें चेपर तो वाड़ा ही होगा स्जावाओ साफर तो दोस्तों देखो अब इसमें क्या हो रहा है 4 से भी नहीं हो रहा 3 का भी रूल नहीं हो रहा 6 से नहीं हो रहा 6 से क्योंकि 6 के लिए 2 और 3 से होना चीए 3 का तो मैंने फैली बता दिया अब 2 से हो रहा देखो सभी digits क्या रहे है 0, 2, 4, 6, 8 0, 2, 4, 6, 8 तो इसका मतलब किस से हो रहा है 2 से हो रहा है क्या जाएगा अंसर है 2 तो लास्ट के जो 2 डिजिट है यादी वो 6 के 6 के गुणांक है ठीक है 6 से भाग होते है तो वो संख्या 2 से भाग होगी क्योंकि लास्ट का जो डिजिट है वो 0, 2, 4, 6, 8 आएगा ठीक है भई नेक्स्ट कोशिन पर आजाओ जल्दी जल्दी करने है यार टाइम हो रहा है ज़्याद लंबी वीडियो बन जाएगा नहीं तो भाग के एक परसन में भाजक भागफल का तीन गुणा है भाग के एक परसन में भाजक भागफल का तीन गुणा है आपको पता है ये क्या होतता है बाज्य होतता है ये क्या होतता है बाज्य होतता है ये भाज्य होतता है ठीक है और ये भई भागफल होतता है ठीक है सब पता है आपको ठीक है ये तो सिखें है यार ये सेज होता है इंगलिस में बता देता हूँ भाई ये तो होता है डिवीडेंड ये क्या होता है डिवीडेंड होता है ठीक है और ये डिवाईजर होता है भाई ये डिवाईजर भाग करने वाड़ा और ये कोशियन्ट होता है भाई बाजक है ना बागफल का तीन गुणा है और सेश फल का छे गुणा है सेश दो दिया हुए है सेश दो दिया हुए है बाजक बागफल का तीन गुणा है और सेश फल का छे गुणा है जो बाजक है ना ये क्या है सेश फल का छे गुणा है ये बारा हो गया ठीक है अरीश का त तो यह 4 हो गया, तो हमें भाज्य निकालना है, डिविडेंड बताना है, तो 12 गुणा, यह और यह, और पलस यह, तो यह आ जाएगा मेरे पास है, 12 गुणा, 4 पलस से 2, 12 चोकड, 43 पलस से 2, आसान था, यार यह भी कोई कोश्चिन था गया, कुछ खास कोश्चिन था, 50 आ गय यह जो होता है न, this is equal to, क्या-क्या, भाजक, गुणा, भागफल, जमा, सेज, यह उता है, पता है हमें, ठीक है, डिविडेंड एक्वर्स टू, डिवाईजर इन्टू, कोश्चिन पलस से, सेज, रिमेंडर, ठीक है, नेक्स्ट कोश्चिन देखें है, नेक्स्ट कोश्चि को, 289 से, डिवाइड करने पर, 289 से भाग करने पर, 186 बसता है, किसी संख्या को, इस तरीक के कोश्चिन में, एक बात ध्यान रखना, ठीक है, जब यह जो संख्या दी होए न, जैसे, x को 289 से भाग करने पर, 186 बसता है, तो हमें क्या करना है, जो 186 है न, उसी को होता मिलेगा, ठीक है, कह रहा कि, एक संख्या x है भई, माल लिया, उसको 289 से डिवाइड करने पर है न, हमें, रिमेंडर क्या बसता है, 18 बसता है, ठीक है, तो 17 से बाग करने पर, क्या बचेगा, यह कह रहा कि, 17 से बाग करने पर, क्या बचेगा, तो यह हमेशा न, इस से इस नंबर से डिवाइड होता हुआ मिलेगा, ठीक है, 17, 17, 119 से, इसका क्या है ये, square है, 289 क्या है, 17 का, square है, ठीक है, तो remainder जो बचा है ना, remainder जो बचा है ना, उसको divide कर देंगे, इस remainder को 17 से बाग कर देंगे, तो मेरे पास एक सेज बचेगा, क्या बचेगा, एक सेज, इस ट ठीक है, क्योंकि ये हमेशा, जब यह हमेशा, ज्यादा तर, ज्यादा तर question में, ये हमेशा, इस number से, जो second number दिया हुआ, उससे divide मिलेगा, ठीक है, इसमें ज्यादा सोचने की बात नहीं थी यार, ठीक है, इस पे कोई ऐसा rule खास लागू भी नहीं होता है, ठीक है, जहान ल जित किया जाता है, जब एन को 6 से बाग करते हैं, तो सेसफल 4 पराप्त होता है, तदर नुसार 2N को 6 से बाग करने पर क्या सेस बचेगा, ठीक है, ये कह रहा है कि, when N is divided by 6, the remainder is 4, जब N है, एक मान लिया, ठीक है, तो 6 से डिवाइड करते हैं, तो मिले को 4 सेस बचता है, ठ ठीक है, जो N है, उसको 6 से डिवाइड करते हैं, तो मिले को 4 सेस बचता है, ठीक है, तो N की वैल्यू क्या हो सकती है, 10 हो सकती है, जभी तो 4 सेस बचेगा, रिमेंडर, ये remainder है, remainder बचा है, 4, remainder क्या बचा है, 4, ठीक है, तो ये संख्या क्या हो सकते है, 10 हो सकती है, 10 को जब ह 6 से डिवाइड करते हैं तो 4 6 बसता है माल लिया ठीक है बता रहा हूं वैसे उस तरीके से ठीक है मैं बताऊंगा और क्या कर सकते हैं इसमें ठीक है तो जब यहाँ पर n की value क्या हो जाएगी 10 माल ली सभी तो 6 से डिवाइड करूँगा तो 4 मेंटर बचेगा ठीक है अब कहा रहा है 2n को जब मैं 6 से डिवाइड करूँगा तो क्या 6 बचेगा ठीक है तो मैं 2n को 2n 2n क्या हो जाएगा 10 इंटू 2 भई ठीक है क्या हो जाएगा 20 मैंने क्या ठाए value put करके देख लेंगे कि यह कब आ सकता है 4 6 कब बचेगा जब 6 से डिवाइड करेंगे तो 10 ले लूँगा मैं 10 को जब मैं डिवाइड करता हूँ 6 से तो क्या 6 बचेगा 4 6 बचेगा ठीक है तो 2n को डिवाइड करूँगा मतलब 2n क्या आगा है 20 20 को जब मैं 6 से डिवाइड करता हूँ तो मेरे पास कितना ses बचता है two six बचता है remainder क्या बचेगा two बचेगा वऐ remainder two बचता है तो क्या समझ में आई बात हमें यहाँ पर यहाँ पर जो हमाराorschेस बचता है जो n के साथ हो रहा है वही उसके साथ करके उसको divide कर देंगे n के साथ क्या हुआ है देखो n जो था न वो 2n बन गया है n क्या बन गया है 2n बन गया वई n क्या बन गया है 2n बन गया है तो हमारे पास 6 पह लेकिया था 4 था ठीक है तो हम 4 को भी 2n बना है न तो 4 को भी double कर देंगे n का double हो गया 2n ठीक है, तो 4 को भी 2 से गुणा कर देंगे 4 को, जो sort method है 4 को भी 2 से गुणा कर देंगे 8 आ जाएगा, 8 को जब मैं 6 से डिवाइड करता हूँ तो मेरे पास 2 6 बचेगा इतना पंगा करने की आवसकता नहीं थी ठीक है, जो n के साथ हुआ है माल लिए ये n का square कर देता माल लिए ये n का square कर देता ये कह रहा है कि n को जब मैं 6 से डिवाइड करता हूँ तो 4 6 बचता है n को जब मैं 6 से डिवाइड करता हूँ तो 4 6 बचता है तो कह रहा है कि n की square को जब मैं 6 से डिवाइड करूँगा तो 6 पल क्या बचेगा तो आप चार का स्केर कर दो ठीक है एन का स्केर कर रहा न तो आप चार का जो 6 है न आप जो एन के साथ हो रहा है न वो 6 के साथ कर दो ठीक है जो एन के साथ हो रहा है वो आप 6 पल के साथ जो 6 बच रहा है न उसके साथ कर दो और फिर उसको डिवाइड कर दो ठीक है, 4 चुके, 16 हो जाता भई 16, तो 16 को हम 6 से डिवाइड करते तो मिर पास 46 बसता क्या बसता? 46 बसता ठीक है, 4 चुके 16, 46 बसता उशी तरीक के से देखो, 10 का स्क्वेर करते हम 100 आ जाता, कितना आ जाता? 100, तो 100 को जब मैं 6 से डिवाइड करता 6, एकम 6 है, ठीक है 4, 6 चिके 36, 4 यह तो 6 बसता, फिर भी ठीक है, तो जो n के साथ हो रहा है जो n के साथ हो रहा है, जो भी दिया हुआ वो जिस, उस शंख्या के साथ हो रहा है ना, वो आपे 6 के साथ कर दो, और उसको डिवाइड कर दो वो ही आ जाएगा, जैसे 3N कर देता भी है इसको, 3N कर देता तो 4, 3, 12, तो 0 ही से बसता हमारे पास 3N कर देता ना इसको क्योंकि 3N में फिर वो completely डिवाइड हो जाता फिर उससे ठीक है भाई? next question पर आ जाओ next question मुझे दिवा हुआ है दो अंकों की एक संख्या और संख्या की अंकों के स्थान को आपस में बदल कर बनी संख्या का योग है एक पूरण वरग संख्या है तो इस तरह की संख्या कितनी हो सकती है ठीक है? काफी अच्छा question है level काफी अच्छा दो अंकों की एक संख्या और अंकों के स्थान आपस में बदल कर बली संख्या का योग तो अंकों की एक संख्या होती है देखो कोई भी संख्या है यह वही संख्या पर 25 है ठीक है तो 25 टू की वेल्यू क्या है टू इन्टू 10 पलस 5, यही तो बनी है, 5 इंटू 1, क्योंकि इका इकांग, यह दा इकांग, दा इकांग 10 से गुणा होता है, और इका इकांग एक से गुणा होता है, यही होती है संख्या तो हमारे पास है, जो संख्या ना, मान लिया, इका इकांग है x और इका इकांक है y तो मिर पास संख्या बन जाएगी 10x पलस y ठीक है संख्या मिर पास क्या बन जाएगी 10x पलस y और जब अंको को पलटने पर बनी संख्या अंको को जब पलटने पर पलट देंगे तो मिर पास बन जाएगी 10y पलस x दोनों को जोडने पर एक वरग पराप् है तो मैंने इनको प्लस किया 10x प्लस है 11x हो जाएगा ठीक है और यह 11y हो जाएगा ठीक है 11x और 11 य तो 11 को मना जाएगा तो x प्लस है ठीक है तो x प्लस y जो है न 11 आणा चाहिए जबी तो वरक बनेगे पूरी यह तो 11 यहां तो 11 हो गया तो x प्लस y की वैल्यू भी 11 आणा चाहिए जबी तो पूर्ण वरक बनेगी एक्स प्लस y की वैल्यू भी क्या नी चाहिए 11 ओना चाहिए ठीक है जबी तो पूर्ण पूर्ण वरक बनेगी तो x प्लस y भी क्या ना चाहिए 11 होना चाहिए कब कब 11 होगा भाई ऐसी सिंख क्या है बताओ जिसमें 11 11 हो रहा है बताओ 9 और 2 अब जब इसको पल उटूँगा तो 2 और 9 इन दोनों को जब मैं पलस करता हूँ तो मेरे पास क्या आता है 121 आता है ठीक है 7 और 2 नो ठीक है 9 और 2 11 ठीक है फिर 8 और 3 और 3 और 8 जब इसको पलस करता हूँ तब भी मेरे पास 121 आता है ठीक है फिर आ जाएगी 7 और 4 7 और 4 4 और 7 जब इसको पलस करता हूँ तो कितना आ जाता है 121 आ जाता है ठीक है 6 और 5 6 और 5 ग्यारा ठीक है तो 5 और 6 121 और भी है कोई संख्या और नहीं बनती क्योंकि 4 साथ तो आ गया ठीक है तो यह संख्या कितनी संख्या होगी देख लो संख्या हो गई 8 किनी संख्या होगी 1 2 3 4 5 6 7 8 क्योंकि अपोजिट करेंगे जब भी बात वही है तो इसने पूच्छा था बहुत ही अच्छा कोश्यन था दो उनकों की एक संख्या और संख्या के अंक स्थान को आपस में बदल कर बनी संख्या का योग जो है एक एक से नो हो गया दो ठीक है दो नो 121 से 8 3 3 8 7 4 4 7 6 5 5 6 ठीक है बही बहुत अच्छा कोश्यन था ठीक है नेक्स्ट कोश्यन देख लो सैसन को ज़्यादा ज़्यादा से एर करो भई ठीक है दोस्तों को बताओ सब्सक्राइब करेंगे यार हमारा भी थोड़ा मुनोबल बढ़ेगा आप जितने ज़्यादा दोस्त जुड़ेंगे हमसे मुनोबल बढ़ेगा ठीक है हमारा भी कि वह इतने बच्चे हमसे एजु स्थान का अंक एकाई के स्थान के अंक से पांच दीक है वही दाही के स्थान का अंक है ना जो एकाई के स्थान के अंक से पांच दीक है यदि अंको का योग का पांच गुना अंको के योग का पांच गुना उस संख्या में से गटाया जाता है तो उस संख्या के अंको का स्थ स्तान पलट जाता है अब देखो वहीए किसमें दिया हुए में वे open option से करेंगे दिचेव को option से कर्ते हैं जैसे हमारे पास एक 11 दिया हुए है ठीक है एयो में 11 दिया है तो 4 का हमें 5 गुणा करेंगे यहां अंको का योगी दिया हो है हमें क्या दिया हो है अंको का योगी दिया हो है अंको का योग ठीक है एक बात मैंने बताई थी कि जो अंको का डिफ्रेंस होगा ना जब हम पल्टेंगे जो अंको का डिफ्रेंस होगा गुणा क्या जो डिफ्रेंस गुणा नो डिफ्रेंस गुणा आपता हो कि ऐसे क्या है कोई जिनका अंक पलटने पर क्योंकि यह 9 से डिवाइड नहीं होती मैंने क्या बताया कि जो यह आएगा ना वो डिफ्रेंस का क्या एगा डिफ्रेंस का नो से गुणा कर देंगे तब आएगा ठीक है दूसरे में साथ गुणा पांच 35 हो गया यह भी नियात मैं उप्सन से करा रहा हूं कोश्च्छों को बिल्कुल आसान हो जाएगा अगला है 9 गुणा 5 यह हो रही है भई 45 ठीक है 9 गुणा 5 अगला देखो 13 गुणा 5 कैसे हो जाएगी 9 से तो और यह नहीं रही नो से कोन से संख्या हो रही है यह मैंने आपको एक 9 का रूल पढ़ाते हो एक बात बताई थी कि जब अंको का डिफ्रेंस जो होगा ना जैसे मेरे पास है इसमें संख्या मेरे पास बताए क्या आ जाती है मेरे पास 7 और 2 आ गई यह experience की बात हो जाती है 7 और 2 आ जाती है इसका डिफ्रेंस कितना आ गया 5 जब मैं 5 को 9 से ग अंको का डिफ्रेंस अंको का डिफ्रेंस कितना था वही 7 में से 2 गए 5 ठीक है और उसको जब मैं 9 से गुणा कर दूंगा ना तो वह अंको पलट जाएंगे उसके तो इसमें सबसे बेस्ट तरीक का यही था तो 9 गुणा 5 यही संख्या ऐसी थी क्योंकि 9 था ना जो वही नो क्या जाएगा इसके अंको का यहीं संख्या क्या जाएगी एक यह था यह बात मैंने आपको जब क्यूश्यन में का रूल बता रहा था तो दोस्तों प्रैक्टिस कीजिये ज्याए-ज्यादा और वीडिय को देखना नहीं होता मैंने क्या बताये था नोटस बनाईए पर अपर और जो बात बता रहा नो उसको लिख लीजिए ठीक है काम आएंगी ये बात तेयार ठीक है ऐसे नहीं पड़ा रहा मैं नेक्स्ट कोश्चन देखिए कोश्चन को सहोल करके जल्दी जल्दी इस कोश्चन में आप चाहे आदा गंटा लगा लो यार ठीक है लेकिन मेरे को क्या खड़ना है मेरे को देखना है कि कितने जल्दी में कुश्चन को कर रहा हूं ठीक है नेक्स्ट देखिए कि तीन लगातार दनातमक संख्या के वर्गों कायोग 365 है देख यार 365 है तीन लगाता रहे है लगाता रहे है तो मिडल टरम आ जाएगी मैं इसको 3 से डिवाइड कर दूँ 3 से मैं डिवाइड कर 3 एकम 3 3 दूनी 6 और 3 एकम 3 121 हा गया 121 हा गया यह वरग है यह क्या है बीचवाली संक्या का वरग है क्योंकि वरगों का यह का है ना उसने तो यह बीचवाली संक्या का वरग है तो यह 121 का वरग है बताओ 121 का वरग है तो बीचवाली संक्या आगी मेरे पास यह 10 होगी और यह 12 होगी ठीक है जब इनका वरग करूँगा ना है इसका क्या जाएगा सोभी इसका क्या जाएगा 121 इसका क्या जाएगा 144 जब इन सब को जोड़े हुआ ना तो 365 आएगा बहुत आसान है जो बात मैंने बता दी क्योंकि शीरीज टाइप बन रही है यह सीरीज करें लगाता रहें जो लगाता रहों तो मैं उसको डिवाइड कर दूंगा तो मेरे पास आजाएगा कोई दिक्कत दिक्कत नहीं आने चाहिए यार बिलकुल आसान था कुष्यन ठीक है मैंने समभ जो सम दिया हुआ था ना उसको डिवाइड कर दिया जितनी संख्या थी तो मेरे पास बीच्वाली लेकिन वर्ग का था उसने क्या था वर्ग है तो बीच वाली संख्या का वर्ग आ गया तो वर्ग मैंने कुण निकाल दिया थीक है उतार ले जल्दी जल्दी ले लिया गरो यार ठीक है बहुत लंबी क्लास हो जाएगी next question देखो next question है बई मेरे पास है जब n को 5 से विवाजित किया जाता है तो 2 6 फल बचता है जब n square को 5 से विवाजित किया जाएगा तो 6 क्या होगा मैंने बताया था जो n के साथ हो रहा है जो n के साथ हो रहा है वो आप 6 के साथ कर दो जब n को 5 से भी बाज़ गया, 6 दो आता है भई, ठीक है, जब n को मैं 5 से भाग करता हूँ न, तो 6 दो आता है, तो इसका मतलब n की value क्या है, 7 है, 7 है, 7 का square कर दो, 9 inches हो गया, 9 inches हो, जब मैं 5 से भाग करता हूँ, तो 4 6 आएगा, तो मैंने क्या कहा, जो n के साथ हो रहा है, वो मैं 5 से भाग करूँगा, तो 4 6 बचेगा, तो answer 6 चार रहा गया, इसका, भात आरी समझ में, पिछले question कर आया था, मैंने, मैंने बताया था, क्या बताया था, दोस्तों, कि जो n के साथ हो रहा है, जो n के साथ हो रहा है, वो आप 6 के साथ कर दो, n के साथ क्या हुआ है, n का square क से कितना आता है, remainder मीरे पास कितना आता है, remainder मेरे पास 2 आता है, ठीक है, जब n के square, n का square कितना हो जाएगा, 14, इसको जब मैं 5 से भाग करूँगा, तो 6 के आ जाएगा, 4 आएगा, मैंने क्या बताया, जो n के साथ हो रहा है, आप 6 के साथ कर दो, 6 कितना बचेगा था, दो, तो च्यार को जो मैं पांच से वागत करूँगा तो च्यार ही आ जाएगा बात आ रही समझवें ठीक है वई उतार लो एक बर इसको ठीक है